दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको इस LCD writing tablet के बारे में बताने वाला हूँ। इस प्रकार का जो प्रोडक्ट है, इसके ऊपर मैंने पहले भी वीडियो बनाया हुआ है, लेकिन ये लेटेस्ट प्रोडक्ट है, इसमें कुछ इम्प्रूवमेंट किया हुआ है। ये अब कलर्स सपोर्ट करता है, लेकिन आप कलर्स को सेलेक्ट नहीं कर सकते हैं। अब तक ये उस एडवांस्ड लेवल पर नहीं पहुंचा है। ये उसी प्रकार का LCD tablet है जैसा कि पहले वाले जो टैबलेट्स हैं, मतलब कि रफ़ यूसेज के लिए ये बहुत ही बढ़िया है। और ये एक और फीचर के साथ में आता है जिसके बारे में मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। सबसे पहले इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं, देखते रहिए। तो ये देखिए, ये है LCD writing tablet और इस tablet की खासियत ये है कि ये कलर्स सपोर्ट करता है, लेकिन जैसा आप सोच रहे हैं वैसा नहीं है। मतलब कि आप कलर्स को सेलेक्ट नहीं कर सकते। वैसे जो की फीचर्स है वो यहाँ पर मेंशन किया हुआ है। जैसे दूसरे LCD writing tablets आपने देखे थे उसी प्रकार का है। बच्चों के लिए और ख़ास करके रफ़ नोट के लिए ये जो प्रोडक्ट है काफ़ी काम में आ सकता है। तो चलिए मैं आपको फटाफट इसकी अनबॉक्सिंग करके बताता हूँ। ये देखिए, इस प्रकार का है ये tablet. अब ये अलग-अलग कलर ऑप्शंस में अवेलेबल है। यहाँ पर आप बटन सेल डाल सकते हैं। अब इसकी जो लाइफ है बटन सेल की, ये तकरीबन एक साल से ज़्यादा चल जाता है, दो साल भी चल सकता है। यहाँ पर दो बटन्स दिया हुआ है, ये है डिलीट बटन और ये है पार्शियल डिलीट बटन। अब ये नया फीचर ऐड किया हुआ है क्योंकि आमतौर पे इस प्रकार के जो टैबलेट्स होते हैं उनमें फुल डिलीट होता है, लेकिन यहाँ पर ये पार्शियल डिलीट दिया हुआ है। और ये देखिए, ये जो पेन है इसे यहाँ पर अटैच किया हुआ है। आप बड़ी आसानी से जो पेन है इसे निकाल सकते हैं और जब कभी आप इस पेन का उपयोग नहीं कर रहे हैं तो इसे आप यहाँ पर अटैच कर सकते हैं स्टोरेज के लिए। तो काफ़ी बढ़िया बिल्ड और फिनिशिंग है और टफ टाइप का भी है। यहाँ पर पीछे की तरफ लॉक बटन दिया हुआ है। ये लॉक है, ये अनलॉक है। अगर आपने इसे लॉक पे रखा हुआ है तो ये जो डिलीट बटन है ये काम करने वाला नहीं है। तो अगर आप चाहते हैं कि एक्सीडेंटल डिलीट ना हो तो ये जो बटन है इसका आप उपयोग कर सकते हैं। फ़िलहाल मैं इसे अनलॉक करता हूँ। तो जब कभी आप इस tablet पर लिखते हैं इस पेन का उपयोग करके और आपको जो कंटेंट है उसे इरेज करना है, ये जो डिलीट बटन है इसे डबल प्रेस कीजिए और ये डिलीट हो जाएगा। और अगर मैंने यहाँ पर कुछ लिखा हुआ है, ये जो दूसरा बटन है ये है सेलेक्टिव इरेज, इसे अगर आप डबल टैप करेंगे और उसके बाद में ये जो पेन है इसका जो बैक है यहाँ पर एक रबर दिया हुआ है, इसका उपयोग करके आप इस प्रकार से, जैसा आप पेन और पेंसिल से इरेज करते हैं उस प्रकार से आप ये जो ड्राइंग आपने किया हुआ है या जो भी टेक्स्ट आपने लिखा हुआ है उसे आप इरेज कर सकते हैं। ये देखिए इस प्रकार से। वैसे ये जो tablet है ये उसी प्रकार का है जैसे कि दूसरे टैबलेट्स हैं, LCD writing tablets, लेकिन जो दूसरे टैबलेट्स हैं उनमें आपको सिर्फ एक ही कलर मिलता है, ग्रीन। लेकिन यहाँ पर अगर मैं यहाँ से ऊपर से लेकर नीचे की तरफ एक लाइन बनाऊँ, देख सकते हैं कि एक कलर पैटर्न आपको देखने को मिलता है। और ये जो कलर पैटर्न है ये सेम है, मतलब कि ये जो एरिया है यहाँ पर ये कलर है और ये जो एरिया है यहाँ पर थोड़ा सा ब्लूइश है। ये जो एरिया है यहाँ पर थोड़ा सा ग्रीनिश हो जाता है। ये जो एरिया है यहाँ पर जो कलर है ये थोड़ा सा अलग है, येलोइश टाइप का है, ऑरेंज टाइप कह सकते हैं। और यहाँ पर फिर से ये ग्रीनिश टाइप का हो जाता है। तो ये कलर ऑप्शन आपको मिलता है। वैसे बेसिकली आप जो कलर है इसे सेलेक्ट नहीं कर सकते हैं, बस ये ऑप्शन दिया हुआ है। इसे आप एक तरह से अपग्रेडेड LCD tablet कह सकते हैं, पार्शियल इरेज और थोड़ा बहुत कलर ऑप्शन आपको मिलता है। अब ये जो tablet है खास करके rough work के लिए बहुत ही काम में आ सकता है और बच्चों के लिए खास करके काफ़ी काम में आ सकता है, क्योंकि जब आप इसका उपयोग करते हैं तो जो पेपर है वो वेस्ट नहीं होता है, तो उस हिसाब से भी ये काफ़ी इफ़ेक्टिव है और इसका लाइफ काफ़ी बढ़िया रहता है, प्रोडक्ट का एज वेल एज जो बैटरी है दोनों का। तो दोस्तों ये जो LCD writing tablet है बहुत ही बढ़िया ऑप्शन है, खास करके रफ़ यूसेज के लिए। इसका प्राइसिंग है तकरीबन वन थाउजेंड सिक्स हंड्रेड रुपीज़ के आसपास। अगर आप ये प्रोडक्ट ख़रीदना चाहते हैं तो उसका लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। दोस्तों ये प्रोडक्ट आपको कैसा लगा कमेंट्स के माध्यम से मुझे ज़रूर बताइए। इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए और देखते रहिए।